नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सामान्य ज्ञान, पर्यावरण एवं सामाजिक विषय और विज्ञान के मिले जुले क्वेश्चंस के साथ। और मुझे लग रहा है कि ये भाग आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसमें ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनके पूछे जाने की संभावना बहुत प्रबल है और इसको आप ज़रूर अच्छे से याद कर लीजिएगा, रट लीजिएगा। इनके जितने भी क्वेश्चंस हैं, मुझे लगता है कि एक से दो क्वेश्चन इस पार्ट से केवल आपके एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, बंगाल का प्रथम गवर्नर। तो यहाँ से शुरुआत होती है बंगाल के गवर्नर से, फिर बंगाल का गवर्नर बन जाता है गवर्नर बंगाल का गवर्नर जनरल, और फिर बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बोला जाने लगा, और कुछ टाइम बाद भारत के गवर्नर जनरल को बोला जाने लगा भारत का वायसराय, और वायसराय के बाद फिर स्वतंत्र भारत हो गया, तो स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल। तो ये सारे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और आज मैं इस, इसके ट्रिक्स, ट्रिक भी आपको बताऊंगा जिससे आप कभी भूलेंगे नहीं कि कौन क्या था। तो पहला क्वेश्चन है बंगाल का गवर्नर। शुरुआत यहीं से होती है, बंगाल के गवर्नर से। बंगाल का प्रथम गवर्नर रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है। दूसरा है बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल। अब गवर्नर को जब गवर्नर जनरल बोला जाने लगा तो ये पहले गवर्नर जनरल थे वॉरेन हेस्टिंग्स, लेकिन ये कहाँ के थे? ये बंगाल के थे। कुछ दिनों के बाद इसे भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। तो जब भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा तो भारत के पहले गवर्नर जनरल बने लॉर्ड विलियम बेंटिंक। इनके टाइम पीरियड से इसको भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। तो भारत के पहले गवर्नर जनरल हैं लॉर्ड विलियम बेंटिंक। चौथा क्वेश्चन है भारत का पहला वायसराय। अब जब आ, लास्ट में अंतिम गवर्नर जनरल के रूप में लॉर्ड कैनिंग शासन कर रहे थे तो गवर्नर जनरल का नाम बदल के इसको वायसराय कहा जाने लगा। तो क्योंकि अब ये अंतिम अंतिम गवर्नर जनरल भी थे, इन्हीं के टाइम पे वायसराय इसका नाम रख दिया गया, तो इनको पहला वायसराय भी कहा जाता है। तो गवर्नर जनरल ये अंतिम थे लॉर्ड कैनिंग, और वायसराय पहले थे। पांचवा क्वेश्चन है स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल। तो जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय गवर्नर जनरल थे माउंटबेटन। इस वजह से इनको स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल कहा जाता है। जब देश आज़ाद हुआ तो पहले गवर्नर जनरल कौन थे? माउंटबेटन। और लास्ट क्वेश्चन इसमें बनता है स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल। यहाँ पे पहला गवर्नर जनरल था, और अगर बात की जाएगी कि स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे, तो ये थे सी राजगोपालाचारी।
अब इसको याद करने की ट्रिक क्या है? अगर आपको ये नाम याद है कि बंगाल का पहले बंगाल का गवर्नर था, फिर बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल, फिर इसी गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा, फिर गवर्नर जनरल को वायसराय कहा जाने लगा, और फिर वायसराय के बाद भारत स्वतंत्र हो गया तो स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल, और जब पहला गवर्नर जनरल ये है और इसके बाद फिर स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल। तो इतने क्वेश्चन बनते हैं और इसको याद करने की जो सिंपल सी ट्रिक है वो ये है कि क्लाइव है विलियम कै मौसी, क्लाइव है विलियम कै मौसी, यानी बंगाल का गवर्नर रॉबर्ट क्लाइव हो गए, फिर बंगाल का गव, प्रथम गवर्नर जनरल हेस्टिंग्स हो गए, फिर भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बैंटिंग हो गए और भारत का प्रथम वायसराय कैनिंग हो गए। स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल माउंटबेटन, मौ से माउंटबेटन, और स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल तो ये हो गए सी राजगोपालाचारी। ठीक है, तो ये आप अगर याद कर लेंगे तो मुझे नहीं लगता कि अब आप कंफ्यूज होंगे और कभी इसको भूलेंगे। सातवां क्वेश्चन है, सिरका किस किसका जलीय अम्ल है? तो ये एसिटिक अम्ल का जलीय अम्ल है। आठवां है, इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो टार्टरिक अम्ल पाया जाता है इमली में। नौवां क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निर्मित अलाई दरवाज़ा किस मस्जिद का प्रवेश द्वार है? तो ये प्रवेश द्वार है कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का। तो इसमें ये क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अलाई दरवाजे का निर्माण किसने करवाया था? तो अलाई दरवाजे का निर्माण करवाया था अलाउद्दीन खिलजी ने। और ये किस मस्जिद का प्रवेश द्वार है? तो ये कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का प्रवेश द्वार भी है। दसवां क्वेश्चन है, अंतिम मुगल शासक कौन था? तो अंतिम मुगल शासक थे बहादुर शाह जफर। ग्यारहवां है, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला। तो बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला थी महात्मा बुद्ध की मौसी महाप्रजापति गौतमी। बारहवां क्वेश्चन है, किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वतों को काटकर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था? तो का से कैलाश मंदिर है और का से ही कृष्ण प्रथम है है ना? तो इस तरह से इसको याद रखना, का से कैलाश और का से ही कृष्ण प्रथम। इस तरीके से आपको सारे क्वेश्चंस याद करने हैं, कुछ ना कुछ दिमाग लगा के कि आप वहाँ पे कंफ्यूज ना हो। तो कैलाश मंदिर का से है और का से है कृष्ण प्रथम।
तेरहवां क्वेश्चन है, एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है या अनिवार्य है? तो एक वर्ष में कम से कम दो बार तो बैठक होनी ही चाहिए संसद की। इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना। चौदहवां क्वेश्चन है, किस राज्य का लोकसभा तथा राज्यसभा में सबसे अधिक प्रतिनिधित्व है? तो ये तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है, जब सबसे ज़्यादा संख्या उत्तर प्रदेश की है, जनसंख्या उत्तर प्रदेश की सबसे ज़्यादा है तो प्रतिनिधित्व भी इसका ही सबसे ज़्यादा होगा। भारत सरकार का मुख्य विधि परामर्शदाता कौन होता है? तो भारत सरकार का मुख्य विधि परामर्शदाता होता है भारत का महान्यायवादी, जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। तो अंग्रेजी और हिंदी दोनों याद रखना। सोलहवां क्वेश्चन है, संविधान की किस अनुसूची में केंद्र एवं राज्यों के बीच वैधानिक शक्तियों का बंटवारा दिया गया है? तो ये दिया गया है सातवीं अनुसूची में। सत्रहवां क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल या निर्वाचन मंडल के सदस्य कौन होते हैं? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन-कौन इसमें निर्वाचन मंडल में शामिल होता है? तो लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य तथा राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। इसके अलावा दिल्ली और पांडिचेरी के भी निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं जो केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है जानने लायक कि केंद्र शासित प्रदेशों में भी दिल्ली और पांडिचेरी के जो विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य हैं वो भी इसमें वोट करते हैं। किस संविधान संशोधन में सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया? तो ये था छत्तीसवां संविधान संशोधन जो 1975 में हुआ। तो इसके तहत सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। संविधान के किस अनुसूची में दल बदल के आधार पर अयोग्यता के बारे में उपबंध है? तो दसवीं अनुसूची में दल बदल से संबंधित कानून है या उपबंध है। बीसवां क्वेश्चन है, राज्य के निहित निदेशक तत्वों का वर्णन संविधान के किस भाग में है? तो राज्य के निहित निदेशक तत्व हैं चौथे भाग में। इक्कीसवां क्वेश्चन है, अजंता की गुफाएँ कहाँ स्थित हैं? तो अजंता की गुफाएँ स्थित हैं औरंगाबाद महाराष्ट्र में। बाईसवां क्वेश्चन है, मदर टेरेसा को शांति का नोबेल किस वर्ष प्रदान किया गया था? अभी आपने कल ही पढ़ा था 1979 में। तेईसवां क्वेश्चन है, गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो ये थे लाला हरदयाल, जिन्होंने 1913 में गदर पार्टी का गठन किया था या स्थापना की थी। चौबीसवां क्वेश्चन है, भारत के प्रथम अर्थशास्त्री जो तीन बार कांग्रेस अध्यक्ष रहे, तो ये थे दादा भाई नौरोजी।
पच्चीसवां क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री। ये उत्तर प्रदेश से संबंधित क्वेश्चन है जो पूछे जा सकते हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश का पेपर है। तो उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे गोविंद वल्लभ पंत। वैसे भी ये हमें पता होना चाहिए क्योंकि उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं। उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल थी सरोजिनी नायडू और उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन। उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो सुचेता कृपलानी थी। तो चारों क्वेश्चन एकदम रट लेना है, ये हमें पता होने चाहिए जानकारी के लिए भी। उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री गोविंद वल्लभ पंत, उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल सरोजिनी नायडू, उत्तर प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष पुरुषोत्तम दास टंडन और उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी। उनतीसवां क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा 1976 में मूल कर्तव्यों की को संविधान में जोड़ा गया? तो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा मूल कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया, इसको एकदम रट लेना है। तीसवां क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया है? तो ये है अनुच्छेद 370 जो हमेशा विवादों में रहता है। इकतीस नंबर है, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। तो पहला क्वेश्चन तो आपका यहीं से है कि संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इस समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो इस समिति में कुल सात सदस्य थे। बत्तीसवां क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकार के प्रावधानों को शामिल किया गया है? तो मौलिक अधिकार हैं भाग तीन में, ये भी याद रखना है आपको, भाग तीन में मौलिक अधिकारों का प्रावधान है। तैंतीसवां क्वेश्चन है, ब्राज़ील के कहवा बागानों को क्या कहा जाता है? तो इनको कहा जाता है फजेंडा। ये एनसीईआरटी का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम्स में पूछा भी गया है। पनामा नहर पनामा नहर जोड़ती है, किसको किसको जोड़ती है? ये नहर लिखा हुआ है, इसको नहर कर लीजिएगा। पनामा नहर किसको किसको जोड़ती है? तो अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर को पनामा नहर जोड़ती है। अटलांटिक महासागर को अंध महासागर के नाम से भी जाना जाता है। और अटलांटिक महासागर के बारे में एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा महासागर है जिसकी आकृति एस के आकार की है, अंग्रेजी के एस के आकार की। तो ये दो क्वेश्चन और याद रखना एडिशनल कि अटलांटिक महासागर को ही अंध महासागर कहा जाता है और इसकी आकृति अंग्रेजी के एस के आकार की है। और पैंतीसवां क्वेश्चन है, एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? मनीला, फिलीपींस में इसका मुख्यालय है। छत्तीसवां क्वेश्चन है, पौधों में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पौधों में वाष्पोत्सर्जन की दर के निर्धारण के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो पौधों में वाष्पोत्सर्जन की दर के निर्धारण के लिए पोटोमीटर का उपयोग किया जाता है। थर्टी सेवन नंबर है जो केमिस्ट्री से रिलेटेड है, रेड लेड का रासायनिक सूत्र P B three O four. तो रेड लेड का रासायनिक सूत्र है P B three O four. अड़तीसवां क्वेश्चन है, फाइकोलॉजी विज्ञान की जो इस शाखा के अंतर्गत, फाइकोलॉजी विज्ञान की शाखा के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? तो इसके अंतर्गत शैवालों का अध्ययन किया जाता है। उनतालीस नंबर है, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। चालीस नंबर है, मानव शरीर में रक्त का थक्का न बनने का प्रमुख कारण किसकी उपस्थिति है? तो हिपेरिन की उपस्थिति के कारण मानव शरीर में रक्त का थक्का नहीं बनता है। राउरकेला इस्पात संयंत्र किसके सहयोग से बनाया गया था? तो भारत और जर्मनी के सहयोग से ये राउरकेला इस्पात संयंत्र बनाया गया था। बयालीस नंबर है, दूध से दही बनाने में कौन सा बैक्टीरिया सहायक होता है? तो लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया सहायक होता है। और ये है लास्ट पेज आपका, 43 नंबर है, किस अंग के कार्य न करने पर डायलिसिस किया जाता है? तो वृक्क या किडनी के काम ना करने पर डायलिसिस किया जाता है। चौवालीस नंबर है, विश्व जल संरक्षण दिवस की शुरुआत कब से हुई और यह किस तिथि को मनाया जाता है? तो शुरुआत उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी और यह प्रतिवर्ष 22 मार्च को मनाया जाता है। संविधान के कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं, इसमें सभी अनुच्छेद इंपॉर्टेंट हैं, वही मैंने लिखे ही हैं, तो इनको आपको ज़रूर याद कर लेना है। इसमें से कोई ना कोई आपको एग्ज़ाम में ज़रूर मिलना चाहिए। तो पहला अनुच्छेद है अनुच्छेद एक, संघ का नाम और राज्य क्षेत्र। संघ का नाम क्या है और उसके राज्य क्षेत्र कौन-कौन से हैं, ये अनुच्छेद एक में है। फिर अनुच्छेद दो है, नए राज्यों का प्रवेश और स्थापना, नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना अनुच्छेद दो में है। वैसे पहला कुछ इम्पोर्टेंट है, दूसरा भी इम्पोर्टेंट है, यहाँ से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जहाँ पे आप देख सकते हैं इम्पोर्टेंट लिखा भी हुआ है। तो अनुच्छेद सत्रह है अस्पृश्यता का अंत, छुआछूत का अंत। अनुच्छेद अट्ठारह है उपाधियों का अंत। अनुच्छेद इक्कीस का छः से चौदह वर्ष के बच्चों को शिक्षा का अधिकार। और पचासवां है अनुच्छेद चौबीस, कारखानों में बालकों के नियोजन पर प्रतिषेध।
कारखानों में बालकों को काम पर लगाए जाने का प्रतिषेध इसमें है। और अनुच्छेद 40 में है ग्राम पंचायतों का गठन, है ना, और ये इम्पोर्टेंट है। अनुच्छेद 48 का या 48 ए इंग्लिश में लिखा जाता है, पर्यावरण, वन तथा वन्य जीवों की रक्षा, ये 48 का में है। और अनुच्छेद 50 में है कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण, और अनुच्छेद इक्यावन में है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा, और 55 जो कि लास्ट क्वेश्चन है अनुच्छेद इक्यावन का, अनुच्छेद इक्यावन का मोस्ट इम्पॉर्टेंट और लास्ट क्वेश्चन है जिसमें मौलिक कर्तव्य हैं। इक्यावन का में मौलिक कर्तव्य हैं और 1976 में स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया था। तो ये तीनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इससे रिलेटेड मौलिक कर्तव्य। पहला तो अनुच्छेद इक्यावन का में है, ठीक है, और 1976 में जोड़े गए थे किस किस समिति की सिफारिश पर, तो स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जोड़े गए थे। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा, तो बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। और मूल रूप से इनकी संख्या जब जोड़े गए थे तो 10 थी, लेकिन छियासीवें संशोधन के द्वारा 86 अमेंडमेंट, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा जो 2002 में हुआ था, एक, एक और बढ़ाया गया और इनकी संख्या अब वर्तमान में 11 है। तो अगर पूछा जाए मूल रूप से संविधान में मूल कर्तव्य कितने थे, तो मूल रूप में 10 थे। और अगर पूछा जाए वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है, तो अब है 11। तो उम्मीद करते हैं ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट था आपका, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको हो सकता है एग्ज़ाम में देखने को मिले, मुझे चांसेस ऐसे लग रहे हैं, तो इनको ज़रूर रट लीजिएगा, तैयार कर लीजिएगा। और इसके जो पहले के चार पार्ट हैं आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, इसी नाम से सामान्य general knowledge और इस सामान्य ज्ञान के नाम से है। तो इसके सारे पार्ट आप पहले के जितने भी हैं तैयार करते जाइए और उम्मीद करते हैं कि आपको इससे फ़ायदा ज़रूर मिलेगा एग्ज़ाम में। मिलते हैं अगले नए क्वेश्चंस के साथ अगले दिन। Thanks for watching.